नमस्कार आप सभी को। इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूं civil procedure code में section 25। जो ये section 25 है, यहाँ पर ये Supreme Court की पावर को बता रहा है। क्या पावर बताई गई है section में? transfer करने की। Suit को transfer कर सकती है किसी भी कोर्ट में। अब आपको पता है Supreme Court हमारी इंडिया में एक ही है और इंडिया में उसके पास पूरी जुडिक्शन है। जितनी भी इंडिया में High Court और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वो सभी सबऑर्डिनेट है किसके? सब Supreme Court के। और Supreme Court के पास ये पावर दी गई है section 25 में cpc में कि वो केस को transfer कर सकता है किसी भी कोर्ट में। और मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आपको बताया था section 24, वहां पर High Court और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की पावर बताई गई थी कि वो क्या कर सकते हैं, केस को transfer कर सकते हैं और केस को विड्रॉल कर सकते हैं। अगर आपने मेरी वह वीडियो नहीं देखी है तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, जिससे कि आपको High Court और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के पावर के बारे में पता लगेगा कि वो transfer कर सकती है केस को और विड्रॉल भी कर सकती है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको Supreme Court की पावर को बताऊंगा जो कि केस को transfer कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको इसकी बेरेक लैंग्वेज बताऊंगा और साथ में इसको क्लियर भी कराता चलूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जो section 25 में जो इसमें सबसेक्शन 1 दिया गया है, यहाँ पर ये बता रहा है सिंपली, जब भी party कोर्ट में application देती है, किस चीज की application, application देगी? केस को transfer करने के लिए। जो suit चल रहा है किसी भी कोर्ट में, तो उस suit को transfer करने के लिए application देगी Supreme Court में। और application देने के साथ साथ वो notice भी देगी दूसरी party को। अब जो party दे रही है उसके अपोजिट जो party होगी उसको वहां पर उस notice भी दिया जाएगा कि हम suit को transfer कराना चाहते हैं। और फिर Supreme Court उन दोनों में से किसी भी party को सुन सकती है जहां पर भी कोर्ट को डिजायर लगता है, जहां पर भी कोर्ट की इच्छा है कि इस party को सुनना चाहिए, तो वहां पर उस party को सुनेगी। और Supreme Court किसी भी stage पर, केस की जो भी stage चल रही होगी उसी stage पर वहां पर केस को transfer कर सकती है। अगर Supreme Court को यह लगता है कि यहाँ पर justice प्रोवाइड करना है और यहाँ पर जरूरी है justice प्रोवाइड करना, justice के लिए वहां पर वो क्या करेगी, उस केस को वहां पर transfer कर देगी। और वो केस क्या हो सकता है, चाहे तो वो suit हो सकता है कोई भी, ठीक है, चाहे वो कोई भी appeal हो सकती है, और चाहे वो जो भी अदर proceeding चल रही है किसी भी कोर्ट में, उस proceeding को भी वहां पर transfer कर सकती है Supreme Court. अब चाहे वो किसी भी High Court में हो, किसी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में हो, अब वो तो सभी High Court डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, सबऑर्डिनेट मानी जाएगी ना हाई Supreme Court के। तो अब मान लीजिए ये इलाहाबाद High Court है, अब इलाहाबाद High Court के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो उसकी Civil Court है वहां पर कोई केस चल रहा है, ठीक है, अब उसको वहां पर transfer करना है कहां पर, जो पंजाब एंड हरियाणा High Court के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट पड़ती है और जो वहां की Civil Court है, इस कोर्ट में करना है। अब High Court से दूसरी High Court की जुडिशन के अंदर transfer करना है तो वो कौन करेगी, वो करेगी Supreme Court. यहाँ पर Supreme Court के पास पावर है एक High Court से दूसरे High Court में transfer करने की। वैसे तो ऑल ओवर इंडिया में कहीं पर भी केस को transfer कर सकती है Supreme Court, चाहे वो कोई भी High Court हो, कोई भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, कोई भी Civil Court हो, किसी भी कोर्ट में transfer कर सकती है। ये यहाँ पर सबसेक्शन 1 पावर बता रहा है Supreme Court की।
अब चलते हैं सबसेक्शन 2 में। सबसेक्शन 2 यहाँ पर यह बता रहा है, जब भी कोई पार्टी एप्लीकेशन देती है केस को ट्रांसफर करने के लिए, जो सूट है, कोई भी appeal है, कोई भी अदर proceeding है, उसको ट्रांसफर करने के लिए, तो वहां पर साथ में एप्लीकेशन के साथ में ही एक affidavit भी लगाएगी। जो पार्टी एप्लीकेशन दे रही है सूट को ट्रांसफर करने के लिए, तो वहां पर उसको साथ में क्या लगाना पड़ेगा, affidavit भी लगाना पड़ेगा। अब affidavit क्यों लगाया जाता है? आपने कोर्ट में देखा होगा जब भी कोई एप्लीकेशन लगाई जा रही हो तो साथ में affidavit जरूर लगाया जाता है। अब affidavit में वो लिख, लिखी होती है सभी बातें कि जो भी मैं यहाँ पर बता रहा हूँ वो सभी सच है, कोई भी इसमें कोई भी फैक्ट छिपाया नहीं गया है और जो भी इसमें बातें लिखी गई है वो झूठी नहीं है, वो सभी सच है। इसीलिए यहाँ पर affidavit को साथ में लगाया जाता है एप्लीकेशन के। अब जब सूट को ट्रांसफर करने के लिए एप्लीकेशन लगाएगी पार्टी तो साथ में affidavit भी जरूर देगी। ये सबसेक्शन 2 यहाँ पर ही बता रहा है। अब सेक्शन 25 में ही जो सबसेक्शन 3 है यहाँ पर क्या बता रहा है, जब सूट को ट्रांसफर किया जाता है ना, जब भी Supreme Court क्या करेगी, सूट को ट्रांसफर करेगी, सूट को ट्रांसफर करने के लिए order देगी, तो उसी order में क्या करेगी Supreme Court, उसी order में special डायरेक्शन देगी। क्या देगी डायरेक्शन कि जो सूट को ट्रांसफर किया जा रहा है ना दूसरी कोर्ट में, तो वो जो दूसरी कोर्ट में ट्रांसफर किया जा रहा है वो वहीं से स्टार्ट होएगा जहां पर वो चल रहा था। अब मान लीजिए यहाँ पर जो सूट था इसको ट्रांसफर किया जाना है और ये कौन सी स्टेज पर चल रहा है, ये चल रहा है गवाही की स्टेज पर, तो यहाँ पर गवाही की स्टेज पर चलेगा जो यहाँ पर ट्रांसफर किया जा रहा है, या फिर ये स्टार्टिंग से शुरू किया जाएगा, इनिशियल स्टेज होती है जो केस की, वहां से शुरू किया जाएगा। तो यहाँ पर special डायरेक्शन देगी उसी order में, जब order दिया जा रहा है कोई ट्रांसफर करने के लिए किसी appeal को, किसी अदर proceeding को, किसी भी सूट को, तो वहां पर जो भी ट्रांसफर किया जा रहा है तो वहां पर मेंशन करेगी, special डायरेक्शन देगी उस order में कि वो इनिशियल स्टेज से शुरू होएगा या फिर वहीं से शुरू होएगा जहां पे जिस स्टेज से वो ट्रांसफर किया जा रहा है उस सूट को। अब चलते हैं सबसेक्शन 4 में। जो सबसेक्शन 4 है यहाँ पर ये बता रहा है सिंपली, जो भी पार्टी एप्लीकेशन दे रही है सूट को ट्रांसफर करने के लिए या फिर appeal को या फिर कोई भी अदर proceeding है उसको ट्रांसफर करने के लिए एप्लीकेशन दे रही है Supreme Court में, तो अगर वहां पर Supreme Court को ये लगता है ये जो एप्लीकेशन है ये frivolous and vexatious application दी जा रही है, मतलब कि यहाँ पर कोर्ट का टाइम जाया करने के लिए यहाँ पर ये एप्लीकेशन दी जा रही है। अब वहां पर कोर्ट उसकी एप्लीकेशन को क्या करेगी, उसके एप्लीकेशन को डिसमिस कर देगी साथ के साथ, और साथ में कंपेंसेशन भी लगाएगी। 2000 तक का वहां पर कंपेंसेशन लगा सकते हैं Supreme Court, ये कोर्ट की पावर है Supreme Court की। 2000 रुपए तक का उसके ऊपर कंपेंसेशन लगाया जाएगा कि आपको इतना कंपेंसेशन देना है जो आपने यहाँ पर क्या किया है, आपने कोर्ट का वक्त जाया किया है। और जो यहाँ पर ये कंपेंसेशन दिया जा रहा है ना 2000 रुपए तक का, ये दूसरी अपोजिट पार्टी को वहां पर दिया जाएगा कंपेंसेशन। जिस पार्टी को notice दिया गया था, जो अपोजिट पार्टी है जो वहां पर उसका अपोज कर रही थी उस, उस एप्लीकेशन का, जो एप्लीकेशन ट्रांसफर के लिए लगाई गई है उस पार्टी को वहां पर वो कंपेंसेशन दिलवाया जाएगा। अब चलते हैं सबसेक्शन 5 में। जो सबसेक्शन 5 है यहाँ पर ये बता रहा है सिंपली जो सूट को, appeal को या फिर कोई अदर जो proceeding चल रही थी उसको जो ट्रांसफर किया जा रहा था, जो ट्रांसफर किया जा रहा है ना, अब मान लीजिए जो हरियाणा है, हरियाणा में अलग law है, अलग law एप्लीकेबल है। मान लीजिए हरियाणा रेंट कंट्रोल एक्ट है, ठीक है, तो यहाँ पर जो इसी से रिलेटेड केस चल रहा था, अब इसको ट्रांसफर कर दिया गया था इलाहाबाद High Court के डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में, जो Civil Court थी वहाँ की, तो वहाँ पर इसको ट्रांसफर कर दिया गया था। तो वहां पर जब इसको ट्रांसफर किया गया, क्या यहाँ पर हरियाणा के अकॉर्डिंग जो हरियाणा रेंट कंट्रोल एक्ट है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर law चलेगा, इस एक्ट के अकॉर्डिंग यहाँ पर ये जो है ये proceeding चलेगी? जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर ये इसी एक्ट के अंडर proceeding को चलाया जाएगा, वही law एप्लीकेबल होएगा जो हरियाणा रेंट कंट्रोल एक्ट था। मैंने, मैं आपको एग्जांपल के तौर पे समझा रहा हूं, ठीक है, वही law एप्लीकेबल होएगा जो उस State में चल रहा था। अब ये नहीं कि जी मान लीजिए यूपी में आ गया तो यूपी के अंदर जो भी लोकल लॉज है वो चलेंगे, नहीं, जो हरियाणा से उठ के आया है तो हरियाणा के लोकल लॉज ही अप्लाई होंगे उस यूपी, you, जो यूपी की कोर्ट में, जो Civil Court में ट्रांसफर किया गया था केस को, वहीं पर, तो वहां पर हरियाणा के लॉज ही एप्लीकेबल होंगे। ये यहां पर बता रहा है जो सबसेक्शन 5 है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा Supreme Court की क्या पावर है केस को ट्रांसफर करने की। तो अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम जानेंगे Section 26 को। Okay bye.